हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका बहुत बहुत Gatiman IQ study channel पर। और जैसा कि आप जानते हैं कि यहाँ पर आपको कॉम्पिटिटिव एग्जाम की तैयारी कराई जाती है, जिसमें राजस्थान के अंदर रीट थर्ड ग्रेड अध्यापक, पटवार, राजस्थान पुलिस, एमपी पुलिस और group D, इन सभी एग्ज़ामों के लिए यहाँ पर आपको टॉपिक वाइज साइंस और मैथ की तैयारी कराई जाती है। अगर आप इस चैनल पर नए हैं तो सबसे पहले इस चैनल को सब्सक्राइब करें ताकि आने वाली हर वीडियो आप तक पहुँचती रहे। और आज हम बहुत ही महत्वपूर्ण चैप्टर पढ़ेंगे, Ghataank aur karni. ठीक, तो घातांक करणी, घातांक को इंग्लिश में इंडिसिस बोलते हैं और surds यानी करणी। ये आपको आज मैं इस तरह से पढ़ाऊँगा कि आज के बाद घातांक यानी जो ये आपका इंडिसिस है, इसमें कुछ भी नहीं छूटेगा किसी भी एग्ज़ाम के अंदर और कोई भी डाउट आपका नहीं रहेगा। आज सारे डाउट क्लियर हो जाएंगे। बस आप इस वीडियो के अंत तक बने रहें और इस वीडियो को ध्यान से देखते रहें। मैं एक एक चीज़ बताऊंगा, एक एक बारीकी बताऊंगा, हर चीज़ आपको बताने जा रहा हूं। तो आइए सबसे पहले देखते हैं हम घातांक। घातांक, अब घातांक क्या है ये, इसको इंग्लिश में पावर भी कहते हैं। क्या कहते हैं? पावर है। तो सबसे पहले हम देख लेते हैं बाय डेफिनेशन की होता क्या है। ठीक है, ये होता क्या है। जब तो ये क्या होता है, देख आइए डेफिनेशन के तौर पर पहले हम समझते हैं इसको। जब किसी, जब किसी संख्या के, संख्या के गुणनों को यानी मल्टीपलों को, हैं, गुणनों को ध्यान से देखते रहना, संख्या के ऊपर लिख दिया जाए, संख्या के ऊपर दाएं कॉर्नर पर, कॉर्नर पर लिख दिया जाए, हैं, तो वह उस संख्या का घातांक या पावर कहलाता है, कहलाता है। जैसे अब समझना यहाँ पे क्या कहना चाह रहा हूँ, जैसे 11 के ऊपर अगर मैं आपको यहाँ कॉर्नर में, राइट कॉर्नर में ऊपर है, दायां कॉर्नर लिखा है ना मैंने, देखिए दायां, दाएं कॉर्नर पर लिख दिया जाए ऊपर, तो ये दायां कॉर्नर है ऊपर, तो 11 की पावर 5 कर दूं मैं, तो इसमें क्या होता है, यहाँ पे क्या होता है, ग्यारह को आधार हम्म यानी बेस, ठीक, ग्यारह को आधार तथा पाँच को तथा पाँच को ग्यारह का घातांक या घात या पावर कहा जाता है। ये बेसिक चीज़ हो गई आपकी। हम्म अब घातांक को घात भी कहते हैं, ये मैंने लिख दिया यहाँ, पावर भी कहते हैं, वो भी मैंने लिख दिया है। किसी संख्या को उसी से जितनी बार गुणा किया जाए, हम्म अर्थात हम कह सकते हैं कि, ध्यान से देखते रहना अब, हैं, किसी संख्या किसी संख्या को उसी से जितनी बार गुणा किया जाए गुणा किया जाए उस संख्या को उस संख्या को यानी जितनी बार गुणा किया जाए, हैं, जितनी बार गुणा किया जाए, कि जैसे पांच बार कर रहे हैं अपन यहाँ ग्यारह की पावर पाँच, तो उस संख्या को घात कहा जाता है। हैं, जैसे अब देखिए ये एग्जाम्पल मैंने लिखाया था, जैसे ग्यारह की घात पाँच का मतलब क्या हो जाएगा आपका, ग्यारह इंटू ग्यारह इंटू ग्यारह इंटू ग्यारह इंटू ग्यारह, यानी ग्यारह को कितनी बार मैंने ग्यारह से गुणा किया है, एक दो तीन चार पाँच, इसलिए क्या लिखा ग्यारह की घात पाँच। इसमें मैंने आपको बता ही दिया कि ग्यारह तो क्या है, ये जो ग्यारह है ये क्या है, आधार है, आधार है, और ये पाँच क्या है, घातांक है, घातांक या घात या पावर। ठीक, तो ये चीज़ आप अब समझ गए होंगे कि आधार क्या होता है और घात क्या होता है, हैं, या पावर क्या होती है। ठीक है, एक एग्जाम्पल मैं अगर आपको दूसरा दूं, जैसे मैं यहाँ पर ही आपको एक छोटा सा एग्जाम्पल और इसी तरह का समझाऊं कि सेवन की पावर फोर, इसका मतलब क्या होगा, seven into seven into seven into seven, ठीक है। तो इसी को क्या लिख सकते हैं हम, सेवन की पावर फोर हैं। तो यानी ये तो घात और ये आधार, ठीक। तो ये चीज़ें हो गई आपकी बेसिक हैं। अब कुछ है घातांक के उपयोगी सूत्र, क्या है, घातांक के नियम हैं, रूल्स ऑफ पावर, तो इंडिसेस। तो हम देखते हैं ज़रा अब वो नियम क्या है, पहले नियम पढ़ते हैं फिर सारे क्वेश्चन भी देखेंगे धीरे धीरे हैं। तो ध्यान से देखें, घातांक के नियम। अब घातांक के नियम क्या है भाई, वो ध्यान से देखना ज़रा आप। देखिए, यदि मैं पहले नियम की बात करूं तो ये ए, और अगर मैं राइट कॉर्नर पर ऊपर लिखता हूं तो ए की घात एम, हम्म, इंटू ए की घात एन और इंटू ए की घात के, ये लिखा हुआ है अगर आपके पास। तो आप यहाँ एक चीज़ ध्यान से देखो कि यहाँ पे जो ये आधार है ए ए ए तीनों जगह समान है, तो जब भी आधार समान हो तो घातें क्या होती है, जुड़ जाती हैं, इस बात का ध्यान रखना। तो इसको हम क्या लिख सकते हैं, ए सब में समान है, M plus N plus K, इस तरह से लिख सकते हैं। मैं यहाँ पे आपको याद रखने के लिए या समझाने के लिए मैं यहाँ थोड़ा सा लिख देता हूँ नोट। जब भी प्रश्न में आधार संख्या समान हो तो उनके घात सदैव आपस में जुड़ जाते हैं। जैसे जैसे अभी मैंने ये फॉर्म लिखी है, तो इसको मैं अंकों के रूप में अगर लिखना चाहूँ तो मैं ऐसे लिख सकता हूँ, चार की घात तीन मल्टीपल चार की घात दो मल्टीपल चार की घात छः। तो फिर इसमें देखिए आप सभी आधार समान हैं, सब चार चार हैं आधार। तो जब आधार समान हो तो घातें जो होती है ये ये क्या होंगी, सब जुड़ जाएंगी। तो इसको मैं क्या लिख सकता हूँ, बराबर चार की घात तीन प्लस दो प्लस छः है।
तो ये कितना, तीन दो पाँच और छः ग्यारह, तो इसको मैं क्या लिख सकता हूँ, चार की पावर ग्यारह, यानी चार को अब ग्यारह बार गुणा कर सकते हैं हम, ये है इसका मतलब। ठीक, तो ये आपका पहला नियम हो गया, घातांक के नियम में ये पहला नियम हो गया आपका। ठीक, अगले नियम पे चर्चा करते हैं, आइए सेकंड नियम देखते हैं हम, दूसरा नियम है घातांक का दूसरा नियम देखते हैं। तो ये कैसा रहेगा आपका घातांक का दूसरा नियम, देखो ध्यान से, ये आपके इस फॉर्म में रहेगा कि घातांकीय भाग, ये तो था घातांक के नियम में गुणनफल का जो पहला अपन ने पढ़ा है, और ये रहेगा घातांकीय, घातांकीय भाग है, भाग का मतलब डिवाइडेशन आप जानते ही हैं, हैं। तो इसकी फॉर्म क्या रहेगी, घातांकीय भाग की फॉर्म क्या रहेगी, ए की घात एम भाग चिन्ह ए की घात एन, ठीक है, इस फॉर्म में रहेगी ये। या फिर इसी को ऐसे भी लिख देगा वो कहीं कहीं प्रश्न में। और इसका मतलब क्या होता है आप जानते हो, इसका मतलब क्या होता है, देखो आप ए की घात एम बटा ए की घात एन, यही तो होता है इसका मतलब। ये भाग, भाग चिन्ह है तो मैंने ऐसे लिख दिया इसको। हम्म, तो ये जब भी इस तरह से आप कहीं भी देखें, जब भी आप इस तरह से कहीं भी देखें तो यहाँ भी देखिए एक चीज़, आधार समान है और भाग की फॉर्म में रहे तो हमेशा नीचे जो अंश में रह, सॉरी हर में रहता है उसको अंश में जाके माइनस कर देते हैं। तो ये अपना इस तरीके से रहेगा, ए की घात एम माइनस एन, ये बनेगा आपका सॉल्यूशन। ठीक, तो ये इस तरह से रहेगा आपका। तो अब आपको जब भी ये दे इस तरीके से तो आपको ये इस फॉर्म में इसको लाना है क्वेश्चन को। तो एग्जाम्पल से समझते हैं ज़रा, मैं एक दो एग्जाम्पल समझाने की कोशिश आपको करता हूँ। तो पहला एग्जाम्पल देखिए, अगर मैं आपको बोलूँ x की घात तेरह, आठ, हाँ x की घात तेरह भाग चिन्ह x की घात आठ, हम्म, अब इसको आप जब सोल्व करोगे तो इस फॉर्म में क्या लिखोगे, सॉल्यूशन ऐसे लिखोगे आप, और फिर क्या करोगे आप, x की घात तेरह और ये भाग चिन्ह का मतलब बटा, और ये वाली संख्या यहाँ हर में आ जाएगी, हैं, तो x की घात आठ डिनोमिनेटर में आ जाएगी इस तरीके से, है ना, हर में आ जाएगी आपके x की घात आठ। अब क्या करेंगे अगले स्टेप में, ये और ये समान है आधार, तो x की घात ऊपर वाला अंश में तेरह था और ये आठ ऊपर जाता है तो हमेशा माइनस हो जाता है। ये मैंने आपको हर जगह पढ़ा रखा है, साइंस की क्लास में ही पढ़ाया था मैंने ये चीज़ आपको, हम्म, जब मैंने भौतिक राशियाँ पढ़ाई थी। तो इस तरीके से आप लिख देंगे, हैं, और उसके बाद आप घटाएंगे तो तेरह में से आठ जाएगा तो अगली स्टेप क्या बनेगी, x की घात पाँच। तो इसका मतलब क्या हो जाएगा कि x को आप पाँच बार गुणा कर सकते हो, हम्म, इस तरीके से।
इसका मतलब ये हो जाएगा। हम्म, तो आपका ये आंसर आ चुका है। एक एग्जाम्पल और ले लो समझने के लिए, आपको एक एग्जाम्पल से और समझाता हूँ ताकि अच्छे से समझ में आ जाए। पाँच की घात सात बटा पाँच की घात तीन अगर आ जाए, हैं, तो इसको ऐसे भी दे सकता है डायरेक्ट क्वेश्चन में आपको, ज़रूरी नहीं कि आपको अब ऐसे भाग फॉर्म में दे फिर आप ऐसे बदलें, ऐसे भी दे देगा तो आपको कुछ नहीं करना, इसके आगे की प्रक्रिया कर देनी है। यहाँ भी आधार समान है, यहाँ भी आधार समान है, तो यहाँ आपको लिख लेना है पाँच, ऊपर अंश में घात कितनी है सात, हर में तीन, तो ऊपर जाके माइनस हो जाएगी, तो यहाँ सात में से तीन गया तो चार, तो पाँच की घात चार हो जाएगा आपके। और पाँच की घात चार का मतलब आप जानते हो, अगर आप आगे सोल्व करना चाहते हो तो five into five into five into five ये होता है। पाँच आम पच्चीस, पच्चीस पंजे एक सौ पच्चीस, एक सौ पच्चीस पंजे छः सौ पच्चीस। फाइनल आंसर तो आपका ये आएगा, लेकिन डिपेंड करेगा कि आपको जो ऑप्शन में आंसर दे रखा है वो ये वाला दे रखा है कि ये वाला दे रखा है। जो दे दे वो आप समझ के कर देना उसको, है। तो ये दूसरा नियम हो गया घातांक का आपका। हम्म, तो इसके लिए, इसके लिए क्या था नियम, जैसे जब भी आपको आधार समान दे और गुणा में रहे तो हमेशा घातें जुड़ेंगी, और आधार समान रहे भाग में दे, गुणा वाला जो पहले पढ़ाया, इससे पहले जो टॉपिक मैंने आपको पढ़ाया था, ये जो टॉपिक मैंने आपको पढ़ाया था, जब भी आधार समान रहे और गुणा में रहे तो घातें हमेशा जुड़ जाएंगी। ये जुड़ गई, ये गुणा में आधार समान है, घातें जुड़ गई। हम्म, और जब भी आपको भाग दे दे और आधार समान रहे तो घात तो हमेशा क्या होगी, घटेंगी। इसको आप चाहो तो मैं एक लाइन में लिख देता हूँ या ताकि आपको याद रहेगा नोट लगा के, हैं। जब आधार समान हो तथा घातांकीय भाग रूप में प्रश्न दिया हो तो सदैव घातें घटती है। घट गई ना, ये घट गई, ये देखिए आधार समान है, आधार समान है लेकिन घातें भाग की स्थिति में है, भाग है ये बटा है, तो ऊपर जाके माइनस हो गया तो घट गई। यही चीज़ मैंने लैंग्वेज में लिख दी ताकि आपको याद रखने में आसानी रहे। ठीक, अब अगला स्टेप हम पढ़ते हैं घात की घात, है घात की घात। तो एक नोट और मैं लिखता हूँ यहाँ पे, ज़रा एक नोट और लिखता हूँ, ध्यान रखना ज़रा इसको आप पढ़ते वक्त, हैं।
घात की घात में देखिए ज़रा, जब घातों के बीच, जब घातों के बीच पक्का ब्रैकेट, पक्का ब्रैकेट या कोष्ठक है, कोष्ठक लगा हो, यानी ब्रैकेट नीचे तक लगा हो, तो उन घातों को आपस में गुणा कर देते हैं। अब ये अगली चीज़ आ गई आपकी, हैं, तीसरा नियम आ गया आपका, ये ये रूल तीन है। और ये जो आपको मैंने पहले यहाँ पढ़ाया था ये रूल वन, सॉरी रूल टू है ना, रूल टू है ये। क्यों? क्योंकि वन तो पहले पढ़ा चुका था मैं वहाँ पे। तो ये अब रूल थ्री में ये जो मैंने लिखाया इसका क्या मतलब है, आइए एग्जाम्पल से देखते हैं हम। एग्जाम्पल एग्जाम्पल से देखते हैं। देखिए जैसे आपको इस तरह से क्वेश्चन दे, पाँच की घात तीन और ये कोष्टक बंद करके और यहाँ दो लिख दे और फिर ये भी कोष्टक बंद कर दे और यहाँ फिर चार लिख दे। तो ये चीज़ बोली है उसने कि इसको क्या करेंगे आप, तो इसको हम बराबर लगा के क्या कर सकते हैं कि पाँच तो ये इसकी घात तीन, इसकी घात दो और ये कोष्टक में बंद है सब, इसके बाद आवरण लगा हुआ है सब में, तो इनको हम गुणा कर देते हैं, तीन गुणा दो गुणा चार, तो तीन दूनी छः चौक चौबीस, तो पाँच की घात चौबीस, यानी ये आंसर आ गया आपका, पाँच की पावर चौबीस रहेगा आपका। हम्म जैसे ये पहला एग्जाम्पल था, एग्जाम्पल सेकंड भी लेता हूँ मैं यहाँ पे आपके लिए। और जैसे मैं ये इस तरह का कभी एग्जाम्पल आ जाए आपका, ये मझला कोष्टक ये पढ़ा, इसीलिए मैंने आपको बोर्ड मास का नियम पढ़ाया था ताकि ये कोष्टक वगैरह आपको समझा दूँ। फिर इसके अंदर एक छोटा कोष्टक है, फिर यहाँ माइनस थ्री बाई टू, ध्यान देखना, और ये कोष्टक बंद छोटा वाला, और छोटा वाला कोष्टक बंद होने के बाद यहाँ पावर दो, फिर ये मझला है, फिर यहाँ माइनस दो, फिर ये बड़ा, यहाँ माइनस वन। तो इस कंडीशन में भी क्या हो रहा है देखिए आप, ये आपकी संख्या रही थ्री बाई टू, जिसको माइनस थ्री बाई टू है जो, ये माइनस थ्री बाई टू, और इसको पहले तो आप ऐसे बंद कर दें छोटे में, छोटे में ये ना, इसलिए छोटे में बंद कर दें। और फिर सभी घातों को क्या करें, क्योंकि सभी कोष्टक के बाद है, ये को, इस कोष्टक के बाद ये, इस कोष्टक के बाद ये, इस कोष्टक के बाद ये, तो इनको क्या करें, गुणा कर दें आपस में। और ध्यान से करें गुणा, जैसे यहाँ पे देखिए, यहाँ पे टू है पावर और अगली पावर है माइनस टू है, तो ये माइनस टू लिखें और मल्टीपल माइनस वन लिखें। अब आप जानते हैं माइनस गुणा माइनस करते हैं तो प्लस हो जाता है, ये पढ़ा चुका हूँ मैं, हैं पिछली वीडियो में, अगर आपने नहीं देखा हो तो जाके देख लेना, ठीक है। तो ये क्या होगा, दो ये प्लस का है और ये माइनस का है, तो अभी प्लस और माइनस क्या होता है गुणा करने पर माइनस, तो दो दूनी चार माइनस का, और माइनस का चार को माइनस के वन से गुणा करेंगे तो प्लस का चार है, तो ये फाइनली क्या बनेगा आपका, माइनस थ्री बाई टू की पावर चार है, बनेगा चार। तो इसको क्या लिख सकते हो आप, चार बार लिख सकते हो, और इस तरीके से लिख सकते हो आप माइनस थ्री बाई टू गुणा माइनस थ्री बाई टू गुणा माइनस थ्री बाई टू गुणा माइनस थ्री बाई टू, ऐसे भी लिख सकते हो आप इसको। तो ये आपके चाहो तो ये आंसर, चाहो तो ये आंसर, जैसी कंडीशन हो आपकी। हम्म और वो चीज़ जो मैं आपको कह रहा था, देखिए माइनस गुणा माइनस बराबर प्लस, ये मैं आपको पहले पढ़ा चुका हूँ। प्लस गुणा प्लस बराबर प्लस और प्लस गुणा माइनस बराबर माइनस होता है, हैं। और ये आपके बस ये तीन ही मेन होते हैं, या तो आपको माइनस माइनस दोनों रहेगी तो गुणा होएगा तो प्लस हो जाएगा, प्लस प्लस होएगा तो प्लस हो जाएगा, माइनस प्लस होएगा तो माइनस हो जाएगा। ये चिन्हों को आप याद रख लेना है, इसी हिसाब से अपन ने इसको गुणा किया है। तो ये चीज़ें हैं, मुझे उम्मीद है कि आपको समझ में आई होगी बेहतर तरीके से, हैं। अब इसके आगे चलते हैं, ठीक। तो रूल, अब रूल कौन सा आएगा आपको, चार। अब इसमें मैं एक नोट लिख के आपको बताता हूँ कि क्या कहना चाह रहा है ये, हैं, ध्यान से देखिए इसमें ये क्या कहना चाह रहा है। यदि घातों के बीच, यदि घातों के बीच कच्चा, हम्म, कच्चा ब्रैकेट, कच्चा ब्रैकेट लगा हो, यानी कच्चा ब्रैकेट लगे होने से क्या तात्पर्य है, यानी नीचे तक पूरा ब्रैकेट नहीं लगना है, यानी नीचे तक पूरा ब्रैकेट नहीं लगना, तो उस ब्रैकेट का कोई महत्व नहीं होता। तब उस ब्रैकेट का कोई महत्व नहीं होता। हम्म, ध्यान से समझना, अभी समझाऊंगा। तब ऐसी स्थिति में स्थिति में उन घातों को घातांक के अनुसार ही हल करेंगे करेंगे। अब क्या कहना चाह रहा है ये देखिए एग्जाम्पल। इससे पिछला जो हमने पढ़ा है एग्जाम्पल, उसमें क्या बोल रहा था कि जब घातों के बीच कोई पक्का ब्रैकेट लगाओ, तो पक्का ब्रैकेट क्या होता था? पक्का ब्रैकेट ये होता था, देखिए पहले तो हम इसकी बात करते हैं ज़रा। हम्म, तो इसमें कैसा क्वेश्चन देगा आपको, पाँच और ये घात चार और ये इस तरह से कोष्टक बंद करके यहाँ घात दो, तो ये आपस में घात हैं, ये पूरा ब्रैकेट थोड़ी है, पक्का ब्रैकेट तो इसको कहते हैं। अगर ये पाँच होता और ये इस तरीके से होता कि आपको ये इस तरीके से होता, तो ये पूरा ब्रैकेट है नीचे तक। फिर अगर इसको यूं कर देता और यहाँ दो कर देता तो ये पूरा ब्रैकेट है यहाँ तक, तो ये होता है पक्का है, जो कि ये कंडीशन अभी नहीं है यहाँ पर, इसलिए मैंने एक क्रॉस लगाया। अभी कंडीशन है ये वाली, इसको वो क्या कह रहा है देखिए ध्यान से, कि यदि घातों के बीच कच्चा ब्रैकेट है, कच्चा ब्रैकेट लगा हो, यानी नीचे तक पूरा ब्रैकेट नहीं लगना, तो कहाँ लग रहा है इसमें नीचे तक कहीं ब्रैकेट इसमें, तब उस ब्रैकेट का कोई महत्व नहीं होता है। तब इस यानी इन ब्रैकेटों का भी क्या महत्व है, ऐसा लग रहा है कि इसकी घात ये है, हैं, इसकी घात ये और इसकी घात ये, यही तो लग रहा है हमको अभी। तो ऐसी स्थिति में उन घातों को घातांक, तो ये भी घातांक ही हो गया इसका, के अनुसार हल करेंगे तो इसका सॉल्यूशन कैसे होएगा, इसका सॉल्यूशन आपका ऐसे होगा कि उसी प्रकार से लिख दिया जाएगा पाँच की घात चार और इसकी घात दो, इस तरह से लिख देंगे हम, और इसको क्या करेंगे फिर गुणा कर देंगे आपस में। हम्म, तो कैसे गुणा हो जाएगा ये आपस में, ये इस तरीके से होएगा गुणा। गुणा कैसे होएगा ध्यान रखना, चार की घात दो का मतलब होता है चार इंटू चार, तो पाँच चार इंटू चार, इस तरह से होता है ये चार की घात दो। आप तीन की घात दो लिखते हैं तो तीन दूनी छः थोड़ी कर देते हैं, बहुत सारे लड़के करते हैं ऐसे, बहुत सारे स्टूडेंट क्या करते हैं तीन दूनी छः लिख देते हैं उसको, गलत है ये, हैं गलत है ये। इसको कैसे लिखते हैं हम, आपको अच्छे से याद है, तीन इंटू तीन लिखेंगे तो ये तो नौ होता है, ये राइट है। तो इसी तरह से पाँच तो रहेगा अपनी जगह पे, और ये चार है ना, ये चार इंटू चार होएगा, हैं, तो क्या हो जाएगा सोलह, क्या हो जाएगा सोलह, तो पाँच की घात सोलह है, पाँच की घात सोलह हो जाएगा आपके, तो आपके ये आंसर हो जाएगा यहाँ, ठीक है। नेक्स्ट एग्जाम्पल अगर मैं बोलूँ दूसरा, इसे एग्जाम्पल वन कह देते हैं, है ना, ये वन, ठीक। नेक्स्ट एग्जाम्पल अगर मैं आपको बोलूँ कि दो की घात माइनस दो और इसकी भी घात दो, तब इसको कैसे सोल्व करेंगे, देखिए आप, ये दो और ये माइनस दो की घात दो है, हैं, तो माइनस दो को दो बार गुणा करो तो ये माइनस दो गुणा माइनस दो, तो ये क्या हो जाएगा, दो की घात प्लस माइनस माइनस प्लस हो जाएगा, दो की घात चार हो जाएगा, और दो की घात चार कितना होता है, सोलह होता है, हैं। अभी पाँच की घात अगर सोलह गुणा करते हैं तो बहुत बड़ी संख्या जाती है, इसलिए नहीं किया मैंने, हैं, और ऐसे आता ही नहीं, डायरेक्ट यहीं तक आएगा आपका क्वेश्चन। उसके बाद एक एग्जाम्पल और सिखा देता हूँ आपको, तीसरा, जैसे तीन की घात दो, तीन की घात दो और इस दो की घात तीन और इस तीन की घात दो, अगर इस तरह से रहे तब क्या करना है आपको, तो देखो कुछ नहीं करना है, तीन की घात दो लिख देना है ऐसे, और ये तीन तिया नौ, ये तो अभी इसके ऊपर नौ चला गया है, और इसको जब आप नौ बार गुणा करोगे, अब आपको गुणा करके देखना पड़ेगा इस तीन पे घात चढ़ाने के लिए, तो आप दो को नौ बार लिखो, क्योंकि दो की घात नौ है ना ये, तो तीन, ये चार, ये पाँच, ये छः, ये सात, ये आठ और ये नौ, तो दो दूनी चार, चार दूनी आठ, आठ दूनी सोलह, सोलह दूनी बत्तीस, बत्तीस दूनी चौंसठ, चौंसठ दूनी एक सौ अट्ठाईस, एक सौ अट्ठाईस दूनी दो सौ छप्पन, दो सौ छप्पन दूनी पाँच सौ बारह, तो ये आपके तीन की घात पाँच सौ बारह, ये ध्यान से देखते जाना, ये आपका आंसर आएगा, हैं। अब एक चीज़ और मैं आपको यहाँ लिखा देता हूँ, ध्यान रहे, नोट लगा के, ध्यान रहे घातों को हमेशा ऊपर से ही हल करना शुरू करते हैं करते हैं। ये चीज़ मैंने इसलिए लिखा है कि आप देखो ये यहाँ से हम ऊपर से ही सोल्व कर रहे हैं, ये तीन इंटू तीन की घात दो था तो तीन इंटू तीन लिखेंगे तभी नौ बनेगा ना ये, तो दो के ऊपर घात कितना नौ बन जाएगा, तीन इंटू तीन है ना, ये तीन दूनी छः मत कर देना इसको, फिर तीन की घात दो का मतलब तीन इंटू तीन तो नौ हो गया, तो दो के ऊपर नौ घात, तो ये लिख दिया मैंने, ऊपर से ही सोल्व कर रहे हैं। फिर इस दो को नौ बार गुणा किया जो ये रहा, ये रहा, और फिर जो आया पाँच सौ बारह वो तीन के ऊपर लगा दिया, तो ऊपर से ही सोल्व कर रहे हैं, तो उसी चीज़ को मैंने यहाँ लिखा है कि ध्यान रहे घातों को हमेशा ऊपर से ही हल करना है, हैं, ठीक ठीक है। और इसके बाद हम रूल पाँच जो अगली वीडियो में पढ़ेंगे, आज तक की वीडियो में यहीं तक। तो ये जितना मैंने आपको घातांक के अंदर पढ़ाया इसको आप अच्छा समझें और देखिए मैंने हर चीज़ आपको बता दी। इस तरीके से देखिए सिंपल अगर आता है ऐसे तो भी आप कर सकते हैं, माइनस वाला आता है तो कैसे करना है आपको, हैं। फिर अगर चार संख्या वाला आ जाता है तो कैसे करना है आपको। तो हर स्टेप मैंने एग्जाम्पल के तौर पे आपको समझाया है, उम्मीद है कि आपको समझ में आया होगा। और ये वीडियो अगर आपके लिए उपयोगी है, आपने घातांक के बारे में कुछ सीखा है, तो सबसे पहले इसे सब्सक्राइब करें, फिर अपने ग्रुप में व्हाट्सएप पे, फेसबुक पे शेयर करें, अपने दोस्तों तक पहुंचाएं ताकि वो भी इसका लाभ उठा सके। और आप रेलवे group D की तैयारी, पुलिस की तैयारी, पटवार की, रीट की, जिसकी भी करते हों अच्छे से तैयारी कीजिए। तो मिलते हैं ऐसे ही इंटरेस्टिंग नेक्स्ट वीडियो के साथ, तब तक के लिए जय हिंद, टेक केयर।